हेलो किड्स, मैं नेहा त्रिपाठी एक बार फिर से मैथ सेशन में आपका welcome करती हूँ। प्रीवियस सेशन में हमने किया था थिक एंड थिन और मैंने आपको बताया था थिक मीन्स मोटा और थिन मीन्स पतला। आज एक नया टॉपिक करने वाले हैं, वो है more and less. More means ज़्यादा और लेस मीन्स थोड़ा कम। मोर मीन्स ज़्यादा और लेस मीन्स कम, थोड़ा। मेरे, मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। मेरे पास यहाँ टू बास्केट्स हैं, आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर टू बास्केट्स हैं और उनमें कुछ टमाटोज़ हैं। तो आपको बताना है कौन सी बास्केट में ज़्यादा टमाटोज़ हैं, किसमें मोर टमाटोज़ हैं और किसमें लेस टमाटोज़ हैं। तो इसके लिए हम इन्हें काउंट करते हैं। वन टू थ्री फोर, इस बास्केट में फोर टमाटोज़ हैं। अब हम इस बास्केट के टमाटोज़ काउंट करते हैं। One two three four five six seven eight nine, इसमें नाइन टमाटोज़ हैं। और आपको देखने से भी पता चल रहा होगा कौन सी बास्केट में टमाटोज़ ज़्यादा हैं। यस, इस बास्केट में ज़्यादा टमाटोज़ हैं, मोर टमाटोज़ हैं और इसमें लेस टमाटोज़ हैं। तो आपको समझ आ गया, मोर मीन्स ज़्यादा। जब हम चीज़ों को उनके क्वांटिटी के अकॉर्डिंग डिवाइड करते हैं कि कौन सी तरफ ज़्यादा है और कौन सी तरफ कम है, तो उसे हम कहते हैं मोर एंड लेस। यहाँ मैंने आपको कुछ पिक्चर्स दिखाई। देखिए हमारे पास यहाँ पर बलून्स हैं। इस तरफ one two three four, left side में फोर बलून्स हैं, राइट साइड में one two only two balloons हैं। तो कौन सी साइड में मोर बलून्स हैं? यस, राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में मोर बलून्स हैं। तो हमें यहाँ टिक करना है क्योंकि यहाँ ज़्यादा बलून्स हैं। अब आपको बताना है कौन सी साइड में ज़्यादा फ्लावर्स हैं। काउंट करते हैं, वन टू थ्री, इधर देखते हैं one two three four five. Left side में थ्री फ्लावर्स हैं और राइट साइड में फाइव फ्लावर्स हैं। तो किस साइड में ज़्यादा फ्लावर्स हैं?
यस, राइट साइड में मोर फ्लावर्स हैं और लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में लेस फ्लावर्स हैं। अब हम थर्ड पिक्चर देखते हैं। थर्ड पिक्चर में आपको कुछ स्टार्स दिख रहे हैं। काउंट करते हैं पहले लेफ्ट साइड के स्टार्स को। One two three four five six. Left side में सिक्स स्टार्स हैं। अब हम राइट साइड के स्टार्स को काउंट करते हैं। वन टू, जबकि राइट साइड में ओनली टू स्टार्स हैं। तो कौन सी साइड में ज़्यादा स्टार्स हैं बच्चों? लेफ्ट साइड में। तो आपको अब समझ आ गया होगा, मोर मीन्स ज़्यादा और लेस मीन्स थोड़ा। मेरे पास यहाँ कुछ कलरफुल पेन्स हैं। मेरे लेफ्ट हैंड में one two three four five, five colourful pen है और मेरे राइट हैंड में one two three, three pen है। तो मेरे किस हाथ में ज़्यादा पेन है? यस, लेफ्ट हैंड में मेरे ज़्यादा कलरफुल पेन है, जबकि राइट हैंड में ओनली थ्री पेन है। तो अब आपको समझ आ गया। अब बात करते हैं आपके होमवर्क की। देखिए, मोर और लेस टॉपिक को पेज नंबर एटीन मोर। यहाँ पर कितनी सारी नोटबुक्स हैं, तो ये है मोर और ये लेस। तो अब हम इसका प्रैक्टिस वाला सेक्शन देखते हैं। क्वेश्चन रीड करती हूँ। Tick the picture having more object and cross the one having less object in each row. आपको यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिख रही हैं। आपको जहाँ ज़्यादा ऑब्जेक्ट है, जहाँ ज़्यादा चीज़ें हैं, उस पिक्चर को आपको टिक करना है और जहाँ पर कम चीज़ें हैं वहाँ आपको क्रॉस का साइन लगाना है। तो देखिए किस तरफ ज़्यादा है। यस, लेफ्ट हैंड साइड में ज़्यादा बलून्स हैं तो हम यहाँ टिक करेंगे और राइट साइड में लेस बलून्स हैं तो हम वहाँ पर क्रॉस का साइन लगाएंगे। तो इसी तरीके से आपको एक्सरसाइज का रिमेनिंग पार्ट होमवर्क में करना है। पर याद रखिए, होमवर्क करने से पहले आपको यहाँ पर डेट मेंशन करनी है, लाइक ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी और होमवर्क। इस तरीके से पहले आपको डेट मेंशन करनी है, उसके बाद ही आपको एक्सरसाइज करना शुरू करना है। और हाँ, होमवर्क करने के बाद उसकी पिक मेरे साथ व्हाट्सएप पे शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Bye bye.